नमस्कार दोस्तों, आज इस वीडियो में मैं आप लोगों को मास्टर कंट्रोल का कनेक्शन के बारे में बताऊंगा। तो दोस्तों वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखिएगा, नहीं तो कुछ भी समझ में नहीं आएगा। फिर कमेंट में क्या आ जाएगा कि हमको मास्टर कंट्रोल में सप्लाई कितना देना है। मैं साफ-साफ हर वीडियो में बोलता हूँ कि मास्टर कंट्रोल में आपको 110 वोल्ट सप्लाई रहता है, फिर भी कमेंट में पूछा जाता है कि हमको मास्टर कंट्रोल में सप्लाई कितना देना है। तो दोस्तों वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखिए तो आपको पूरा डाउट क्लियर हो जाएगा। मैं जिस तरह आपको बताऊंगा मेरा बातों को पूरा ध्यान से सुनिए। तो दोस्तों मास्टर कंट्रोल जब आपका EOT overhead crane में ख़राब हो जाएगा तो चेंज करने से पहले आपको क्या-क्या ध्यान में रखना है। सबसे पहले दोस्तों जब आप मास्टर कंट्रोल, मास्टर कंट्रोल हमारा पहले देखना है कि कितना स्टेप का है। आपका अगर 4 स्टेप का है तो 4 स्टेप का किस तरह आपको चेक करना है। ये जो हमारा मास्टर कंट्रोल का हैंडल है, ये हैंडल को आपको 1 2 3 4 में लगा के देखना है। किस तरह देखना है, पहले आप 1 नंबर में लगाएं। तो 1 नंबर में लगाने के बाद ये जो आपका किट है मास्टर कंट्रोल में, तो इसमें आपको देखना है कि सबसे पहले 1 नंबर में हमारा कौन सा किट लग रहा है। तो 1 नंबर में हमारा रिवर्स साइड चलना चाहिए। तो 1 नंबर में हमारा अगर मान लीजिए कि ये वाला रिवर्स वाला किट लग रहा है, जब हम 1 नंबर मास्टर कंट्रोल में लगा रहे हैं तो इसको हम लोग मानेंगे कि ये हमारा रिवर्स साइड है। और जब हम दूसरा साइड में 1 नंबर में लगाएंगे, मतलब मास्टर कंट्रोल को हम जब लेफ्ट साइड करेंगे, तब जो किट लगेगा वो हमारा फॉरवर्ड किट होगा। इस चीज़ को गौर से ध्यान में रखिएगा। कोई भी मास्टर कंट्रोल आप चेंज कर सकते हैं, उसके लिए कोई भी दिक्कत नहीं है। कोई भी मास्टर कंट्रोल का कनेक्शन करने में बहुत इजी रहता है, लेकिन आपको ध्यान से देखना है और देखने के बाद आपको चेक करना है कि कौन कितना नंबर में लग रहा है। तो दोस्तों ये हमारा 1 नंबर का डाउट क्लियर हो गया कि हम, हम अगर एक बार राइट साइड लगाएंगे और एक बार लेफ्ट साइड लगाएंगे, मतलब जब 1 नंबर हमारा काम करेगा, 1 नंबर में आपका रिवर्स का किट रहना चाहिए एक साइड में और दूसरा साइड का एक नंबर में आपका फॉरवर्ड का किट लगना चाहिए। तब क्या होगा, यहाँ पे आपका जो 110 वोल्ट सप्लाई आपका दिया हुआ है, मास्टर कंट्रोल में आपका 110 वोल्ट सप्लाई दिया हुआ रहता है एक साइड में। क्योंकि दोस्तों मास्टर कंट्रोलर का हर किट आपका एनओ होता है, सिर्फ एक किट जो है, एक किट हमारा एनसी होता है, बाकी टोटल किट आपका एनओ रहता है। और कोई कोई मास्टर कंट्रोल में, जैसे इसमें हम बनाए हैं कि आठ स्टेप का मास्टर कंट्रोल, ये मास्टर कंट्रोल में आपका एनसी भी रहता है दो तीन को और एनओ भी रहता है। तो ये मास्टर कंट्रोल का आपका किस पर्पस के लिए लगा हुआ रहता है, अगर आप डब्ल्यू एम आई क्रेन में काम किए हैं तो डब्ल्यू एम आई क्रेन में आपका एट स्टेप या नाइन स्टेप का मास्टर कंट्रोल लगता है। क्योंकि दोस्तों उसका फंक्शन कुछ दूसरा है, वो भी मैं आप लोगों को धीरे धीरे वीडियो में बता रहा हूँ पार्ट टू पार्ट के किस तरह आपका कनेक्शन करना है। तो वीडियो को अगर आप नहीं देखते हैं तो शुरू से लेकर लास्ट तक देखिए तो आपका हर डाउट क्लियर रहेगा, छोड़ छोड़ के देखिएगा तो आपको कुछ भी समझ में नहीं आएगा। तो दोस्तों यह हमारा एक नंबर हो गया। अभी दो नंबर में आपको क्या चेक करना है, फिर दो नंबर में आपका लगा के देखना है मास्टर कंट्रोल। जब एक उसके बाद दो लगाइएगा तो दो नंबर में आपको देखना है कि कौन सा किट हमारा काम कर रहा है। तो दो नंबर में हमारा रेजिस्टेंस वन होना चाहिए। अगर फोर स्टेप का आपका मास्टर कंट्रोल है तो, तो रेजिस्टेंस वन हमारा दो नंबर में होना चाहिए, चाहे आप राइट साइड लीजिए या लेफ्ट साइड लीजिए। दो नंबर में हमारा ये एक नंबर रेजिस्टेंस काम करना चाहिए, चाहे आप दो नंबर में किधर भी लगाइए, राइट साइड लगाइए या लेफ्ट साइड लगाइए। तो ये हमारा रेजिस्टेंस वन का दो नंबर किट हो गया। जब आप तीन नंबर में लगा रहे हैं तो तीन नंबर पे भी आपको ध्यान रखना है कि हमारा कौन सा किट लग रहा है, उसी किट को हम लोग रेजिस्टेंस टू बोलेंगे। और चार नंबर जब हम लगाएंगे तो चार नंबर में जो किट हमारा काम कर रहा है उसको हम लोग रेजिस्टेंस थ्री बोलेंगे। इस तरह दोस्तों चेक करना पड़ता है स्टेप बाय स्टेप के मास्टर कंट्रोल जो है हमारा किस तरह काम कर रहा है। कोई भी मास्टर कंट्रोल रहे, जब भी आप EOT overhead crane में चेंज कीजिए तब सबसे पहले देखिए एक नंबर में हमारा कौन सा रिवर्स किट है, दोनों साइड में ही आपको देखना है। एक नंबर में एक बार राइट साइड में लगाए तो हमारे ये रिवर्स का किट हो गया, और फिर लेफ्ट साइड में लगाए, लेफ्ट साइड में लगाने के बाद ये हमारा फॉरवर्ड किट हो गया। और जब हमारा ये मास्टर कंट्रोल का जो हैंडल है, हैंडल हमारा जब बीचों बीच रहेगा तब आपका ये जो किट है इसको हम लोग न्यूट्रल किट बोलते हैं। हमेशा इस किट का नाम है न्यूट्रल किट, लेकिन ये नाम है सिर्फ किट का, लेकिन इसका कनेक्शन तो आपका हंड्रेड टेन से ही रहेगा। अगर प्रोडक्टिव पैनल में अगर इसका सेपरेट कनेक्शन करना है, अगर आपका न्यूट्रल से इंटरलॉक देना है तभी आपका यहाँ पे न्यूट्रल सप्लाई आएगा और एक किट में ही सिर्फ काम करेगा। एक तरफ से आपका इन होगा, दूसरा साइड से आउट होके चला जाएगा। जब आपका मास्टर कंट्रोल बीचों बीच रहेगा तब आपका ये किट काम करेगा। बाकी एक नंबर, दो नंबर, तीन नंबर में जब आप काम कीजिएगा तब ये एनओ हो जाएगा।
तो इसके बारे में मैं प्रोडक्टिव पैनल का वीडियो बनाया हूँ, लेकिन कुछ कुछ दोस्त हमको कमेंट करके बताए थे कि सर ये जो हमारा किट है इस किट को हम लोग न्यूट्रल क्यों बोल रहे हैं। तो यही हम लोगों का प्राइवेट कंपनी में क्या होता है, जब आप ड्राइवर से पूछते हैं, जब मेन कॉन्ट्रैक्टर आपका ऑन नहीं होता है तब हम लोग क्या पूछते हैं, पूछते हैं कि मास्टर कंट्रोल आप न्यूट्रल किए हैं कि नहीं किए हैं, मतलब मास्टर कंट्रोल का बीचों बीच किए हैं या नहीं किए हैं। बीचों बीच नहीं किए हैं तो बीचों बीच कीजिए, उसके बाद आपका मेन कॉन्ट्रैक्टर ऑन होगा। ये इस तरह होता है दोस्तों मास्टर कंट्रोल का कनेक्शन। तो ये हमारा फोर स्टेप का हो गया। अभी फाइव स्टेप में दोस्तों क्या होगा, एक साइड तो आपका 110 वोल्ट का ही सप्लाई रहेगा और एक किट जो है, अगर इस किट में मान लीजिए कि न्यूट्रल से जो हमारा ए टू पावर कॉन्ट्रैक्टर का पॉइंट रहता है, ए टू का अगर आप न्यूट्रल से इसको इंटरलॉक दिए हैं तो मान लीजिए कि कोई कोई क्रेन में हम सिर्फ फेज सर्किट, ज़्यादातर आपका मास्टर कंट्रोल में क्या होता है फेज सर्किट से ही इंटरलॉक दिया जाता है कि हमारा कुछ भी शॉर्ट सर्किट ना हो। तो हमारा जितना सारा किट है सब में तो हम 110 वोल्ट सप्लाई दे दिए हैं। तो हमारा जो प्रोडक्टिव पैनल है जहाँ पे आपका मेन कॉन्ट्रैक्टर रहता है, तो मेन कॉन्ट्रैक्टर ऑन करने के लिए सिर्फ ये वाला किट हमारा काम करता है, चाहे आपका मेन होस्ट का हो, एलटी का हो, सिटी का हो या एक्जुलरी होस्ट का हो, हर मास्टर कंट्रोल में आपका ये वाला किट जो है इसके साथ इंटरलॉक इसलिए दिया जाता है कि मास्टर कंट्रोल आपका बीचों बीच होगा तभी ये किट एनसी बनेगा, तब आपका मेन कॉन्ट्रैक्टर ऑन होगा, नहीं तो ऑन नहीं होगा। ये किट आपका जब तक एनओ रहेगा तब तक किसी भी हाल में आपका मेन कॉन्ट्रैक्टर ऑन नहीं होगा। दोस्तों तो ये हो गया हमारा किट पहचानने का, चाहे आपका कोई भी मास्टर कंट्रोल रहे, जैसे आपका आठ स्टेप का मास्टर कंट्रोल है लेकिन आपको कितना काम करना है, चार स्टेप बनाना है, तो सेम टू सेम दोस्तों उसी तरह चेक करना है कि हम एक बार रिवर्स साइड लगाएंगे और एक बार फॉरवर्ड साइड लगाएंगे। तो हम रिवर्स साइड में जब लगा रहे, एक नंबर में तो लगाए हैं तो ये हमारा रिवर्स का किट आ गया। तो फिर हम जब फॉरवर्ड साइड मतलब आपका लेफ्ट साइड लगाएंगे तब हमारा दूसरा और एक किट आ जाएगा, तब हमारा फॉरवर्ड बन जाएगा। सेम टू सेम दोस्तों इसमें जिस तरह समझाया है, चाहे आपको कितनों भी बड़ा मास्टर कंट्रोल रहे, इस चीज़ को देख के आपको कनेक्शन करना है, तब आपका कभी भी कनेक्शन गलत नहीं होगा। और दोस्तों जो मेन इम्पोर्टेंट बात है, जो हमारे ये मास्टर कंट्रोलर है, मास्टर कंट्रोलर में बहुत तरह का कनेक्शन रहता है। मास्टर कंट्रोल जब आपका ये बीचों बीच, बीचों बीच मतलब जिसको हम लोग बोलते हैं क्या कि मास्टर कंट्रोल को न्यूट्रल करो, तो डब्ल्यू एम आई क्रेन में क्या होता है, जैसे हम ये एनओ बनाए हैं, बहुत सारा किट आपका एन सी रहता है, तीन गो चार गो पाँच गो करके एन सी रहेगा। तो एन सी रखने का मतलब क्या है कि जब आप मास्टर कंट्रोल बीचों बीच कीजिएगा तो ये किट आपका काम करता है और इसके लिए सेपरेट आपका गाड़ी जब ऑन नहीं रहेगा, न्यूट्रल के लिए आपका सिर्फ कॉन्ट्रैक्टर, पावर कॉन्ट्रैक्टर आपका काम करता है।
इसका भी कनेक्शन किस तरह होता है वो भी जब मैं वीडियो पार्ट टू पार्ट बना रहा हूँ, जब इसका भी वीडियो बनाएंगे तब आपका पूरा डाउट क्लियर रहेगा। लेकिन अभी दोस्तों जितना सारा प्राइवेट कंपनी है, कोई भी प्राइवेट कंपनी में ज़्यादातर हम लोग का फोर स्टेप का मास्टर कंट्रोल लगता है, और जहाँ पे आपका डब्ल्यू एम आई का क्रेन है उसमें आपका एट स्टेप या नाइन स्टेप का मास्टर कंट्रोल रहता है। तो इसका भी हम लोगों को कनेक्शन सीखना है, इसका भी सीखना है, फाइव स्टेप का भी सीखना है। मेरा कहने का मतलब है कि मास्टर कंट्रोल आपका क्या है, मास्टर कंट्रोल में आपका दस किट रहे या बीस किट रहे या आपका मान लीजिए कि पाँच छः किट रहे, तो उसका कनेक्शन हमको किस तरह करना है ये चीज़ आपको पहले समझना पड़ेगा। जिस तरह मैं शुरू में समझाया हूँ कि इस तरह चेक करके आपको मास्टर कंट्रोल का कनेक्शन करना है, उसी तरह आपको चेक करके ही मास्टर कंट्रोल का कनेक्शन करना है, नहीं तो आपका गलत हो जाएगा। अगर मान लीजिए जैसे एक दो तीन आप नहीं चेक किए, अंदाज में करने गए, तो आपका गलत गलती तो होगा ही होगा। और जो मेन बात है, सबसे पहले हम लोग जब मास्टर कंट्रोल चेंज करते हैं तो क्या करते हैं, ये जो हमारा किट है प्रोडक्टिव पैनल का, ये दोनों तार खोलते हैं, दोनों तार खोल के एक साथ जोड़ के क्या करते हैं कि उसमें टेप मार देते हैं। तो इसमें क्या होता है दोस्तों, जब हम दो तार लेते हैं, दोनों तार एक साथ करके इसमें हम लोग टेप मार देते हैं, तो ये हमारा पहचान हो गई कि ये हमारा न्यूट्रल, जो ये हमारा एनसी किट है जिसको हम लोग न्यूट्रल किट बोलते हैं, ये हमारा इसका कनेक्शन है। और जो रिवर्स वाला है और फॉरवर्ड वाला है, तो इसका हम लोग मार्किंग किस तरह करते हैं, इसको हम लोग छोड़ देते हैं, एक टेप मारते हैं रिवर्स वाला में और फॉरवर्ड वाला में दो टेप मारते हैं। तो इधर आपका दो टेप मारना है फॉरवर्ड वाला में और रिवर्स वाला में एक टेप मारना है। तो ये ये हो गया हमारा रिवर्स वाला, ये हो गया हमारा फॉरवर्ड वाला जिसमें दो टेप मारा हुआ है। अब रेजिस्टेंस वाला में हम लोग क्या करते हैं, इसमें तीन टेप मार देते हैं। तीन टेप मारने का मतलब है कि ये हमारा रेजिस्टेंस वन का वायर है, और चार टेप मारते हैं तो हमारा रेजिस्टेंस टू का है, और जो तीन नंबर है इसमें हम लोग कुछ टेप मारते ही नहीं है। इसलिए नहीं मारते हैं कि हम लोग दिमाग पे एक लोड कर लेते हैं कि ये हमारा तीन नंबर रेजिस्टेंस का वायर है। तो इसी तरह दोस्तों अगर आपका तीन गो रेजिस्टेंस है तब तो आपको कनेक्शन करने में कुछ दिक्कत नहीं है। अगर आपका चार रेजिस्टेंस है फिर भी कोई दिक्कत नहीं है। अगर आपका पाँच रेजिस्टेंस है फिर भी कुछ दिक्कत नहीं होगा। जिस तरह मैं आप लोगों को समझा रहा हूँ टेप मार के रखिए, आप उसके जगह दूसरा भी कुछ निशान दे के रख सकते हैं। इससे क्या होगा दोस्तों, आपका कनेक्शन कभी भी गलत नहीं होगा। और दोस्तों आप कोई भी डायग्राम में देखिएगा तो डायग्राम में इस तरह आपका कोई भी मतलब मार्किंग दिया हुआ नहीं रहता है कि कौन सा वायर किसका है। जब क्रेन पुराना हो जाता है तब क्या होता है, उसमें फेयरवेल दिया हुआ रहता है। जैसे हमारा इसका है, इसका हमारा कितना रहता है, नाइन्टी नाइन रहता है। नाइन्टी नाइन मतलब ए टू का है हमारा।
मतलब यहाँ पे अगर 99 फेरुअल दिया हुआ है तो आपका प्रोडक्टिव पैनल का ए टू का जो मेन कॉन्टेक्टर है ए टू का मतलब न्यूट्रल के साथ इसका इंटरलॉक दिया हुआ है। अगर यहाँ पे हमारा 101 रहता है, 101 रहने का मतलब क्या है दोस्तों कि हमारा यह फेज सर्किट के साथ इंटरलॉक दिया हुआ है। फेरुअल देख के भी कोई कोई आदमी बहुत काम करता है, लेकिन मैं जिस तरह आपको बता रहा हूँ इसमें आपका फेरुअल वगैरह का कोई भी चीज़ का ज़रूरत नहीं है। मैं जिस तरह आपको बताया हूँ इसी तरह अगर आप अपने आप को मेंटेन करके कनेक्शन करते हैं तो कभी भी आपका कनेक्शन गलत नहीं होगा। तो दोस्तों अगर ये वीडियो आपको बहुत अच्छा लगा है तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कीजिएगा और कुछ डाउट रहेगा तो हमको कमेंट करके बताइएगा। मैं व्हाट्सएप में आप लोगों का पूरा हेल्प करता हूँ और करता ही रहूँगा। आज के वीडियो के लिए इतना ही दोस्तों।